Bihar board twelfth exam 2025 के छात्रों के लिए सेंटअप एग्ज़ाम का रूटीन जारी हो गया है। आप यहाँ देख सकते हैं सेंटअप एग्ज़ाम का रूटीन। इस वीडियो में आपको रूटीन बताऊंगा, रूटीन समझाऊंगा और रूटीन कहाँ से डाउनलोड करना है यह भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक ना। तो ट्वेल्थ का सेंटअप एग्ज़ाम नवंबर महीना में शुरू हो रहा है, जो कि 11 नवंबर से 18 नवंबर नवंबर तक एग्ज़ाम होगा। फिर 19 नवंबर को प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा, ठीक ना। सेंटअप एग्ज़ाम का भी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होता है। तो ये जो एग्ज़ाम होगा सेंटअप एग्ज़ाम आपके स्कूल कॉलेज स्तर पे ही होगा, जहां आपका एडमिशन है वहीं होगा एग्ज़ाम, ठीक ना। यहाँ देख सकते हैं programme of intermediate sent up examination theory 2024 for annual exam 2025। ध्यान से रूटीन को समझिएगा। परीक्षा आपका दो सिटिंग में होगा, ठीक ना, फर्स्ट सिटिंग और सेकेंड सिटिंग। फर्स्ट सिटिंग का एग्ज़ाम साढ़े नौ बजे से बारह पैंतालीस तक होगा, सेकेंड सिटिंग का एग्ज़ाम दो बजे से पाँच पंद्रह तक होगा। अब ध्यान से रूटीन को समझिएगा। ग्यारह नवंबर 2024 मंडे को जो है आपका फर्स्ट सिटिंग में साइंस का एग्ज़ाम है, फिजिक्स और आर्ट्स का एग्ज़ाम है, फिलोसफी, कॉमर्स का एग्ज़ाम है, इंटरप्रेन्योरशिप और वोकेशनल का एग्ज़ाम है, फाउंडेशन कोर्स, ठीक ना। उसके बाद सेकेंड सिटिंग में आर्ट्स का एग्ज़ाम होगा, पॉलिटिकल साइंस, कॉमर्स का एग्ज़ाम होगा, अकाउंटेंसी और साइंस का एग्ज़ाम होगा, केमिस्ट्री और वोकेशनल का एग्ज़ाम होगा, elective subject trade paper one, ठीक ना, जिसका कि सब्जेक्ट कोड 404 और 430 है, ठीक ना, याद रखिएगा। उसके बाद आपका 12 नवंबर 2024 को जो है ट्यूसडे को, ठीक ना, उस दिन आपका फर्स्ट सिटिंग में साइंस का मैथमेटिक्स होगा, आर्ट्स का भी मैथमेटिक्स होगा, वोकेशनल का जो है elective subject trade paper two होगा, ठीक ना। उसके बाद 12 नवंबर को ही सेकेंड सिटिंग में आर्ट्स का ज्योग्राफी होगा, उसके बाद जो है आपका साइंस का बायोलॉजी होगा, कॉमर्स का बिजनेस स्टडीज होगा, ठीक ना। उसके बाद देखिएगा, उसके बाद यहाँ तेरह नवंबर 2024 को जो है फर्स्ट सिटिंग में साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, वोकेशनल सभी का इंग्लिश विषय का एग्जाम होगा, ठीक ना। करा उन परीक्षार्थियों के लिए जिनके द्वारा विषय वन विषय समूह वन के अंतर्गत भाषा विषय अथवा अतिरिक्त विषय के रूप में चयन किया गया हो, ठीक ना। जो बच्चे इंग्लिश रखा होगा जो है ग्रुप वन में, ठीक ना, ग्रुप टू में हिंदी रखा होगा तो हिंदी होगा। यहाँ देख सकते हैं तेरह नवंबर को ही साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स सभी वोकेशनल का भी आपका विषय होगा, हिंदी होगा, उर्दू होगा, मैथिली, संस्कृत, प्राकृतिक, मगही, भोजपुरी, अरबिक, पर्सन, पाली, बंगला, ठीक है। साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, वोकेशनल सभी का होगा तेरह नवंबर को, जो कि ग्रुप टू में हिंदी वगैरह रखा होगा, कुछ लोग उर्दू रखता है, कुछ मैथिली रखता है, उसके लिए एग्जाम होगा, ठीक ना। उसके बाद चौदह नवंबर को देखिए, चौदह नवंबर को साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, ठीक ना, सबके लिए फर्स्ट सिटिंग में सिक्योरिटी सेक्रेटरी होगा, उसके बाद ब्यूटी ब्यूटी कैन होगा, ठीक है ना। जो भी सब्जेक्ट रखा होगा, बहुत बच्चे जो है ना एक्स्ट्रा विषय रखते हैं उनके लिए होता है। यहाँ कहा रहा है कि उन परीक्षार्थियों के लिए जिन्हें द्वारा इन भाषा विषयों में किसी एक विषय का चयन किया गया होगा, ठीक है ना, अतिरिक्त विषय के रूप में जो एक्स्ट्रा विषय रखा होगा, ठीक है ना, उसी का एग्जाम होगा चौदह नवंबर को, ठीक है ना। जो भी एक्स्ट्रा विषय रखे होंगे साइंस में, आर्ट्स में, कॉमर्स में, उसका एग्जाम होगा, यहाँ देख सकते हैं। उसके बाद कंप्यूटर चौदह नवंबर को ही साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स का भी जो है कंप्यूटर साइंस होगा, मल्टीमीडिया, वेब टेक, ये सब होगा, ठीक ना। और सेकंड सिटिंग में वोकेशनल का एग्जाम होगा, physics, chemistry, biology, mathematics, agriculture, business studies, accountancy, entrepreneurship, history, जो भी रखा होगा एक्स्ट्रा विषय, ठीक ना। उसके बाद पंद्रह नवंबर को जो एग्जाम होगा, पंद्रह नवंबर को साइंस का फर्स्ट सिटिंग में एग्रीकल्चर होगा और आर्ट्स का इकोनॉमिक्स होगा, कॉमर्स का इकोनॉमिक्स होगा। सेकेंड सिटिंग में पंद्रह नवंबर को साइकोलॉजी का एग्जाम होगा आर्ट्स का, ठीक है ना। उसके बाद सोलह नवंबर को जो है फर्स्ट सिटिंग में आर्ट्स का सोशलॉजी होगा और सोलह नवंबर को ही सेकंड सिटिंग में आर्ट्स का म्यूजिक होगा। उसके बाद अठारह नवंबर को फर्स्ट सिटिंग में आर्ट्स का हिस्ट्री होगा और अठारह नवंबर को ही सेकंड सिटिंग में आर्ट्स का होम साइंस होगा। बस इतना ही विषय होगा। अब चलिए इसका पीडीएफ हम आपको डाउनलोड करने बता देते हैं रूटीन का, ताकि आप लोग जो है अपने से समझ सके अच्छे तरीक़ा से। चलिए हम आपको रूटीन डाउनलोड करने सिखा देते हैं। रूटीन डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल खोलना है, गूगल में सर्च करना है S K knowledge class. S K knowledge class लिख के आपको सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर ही वेबसाइट आ जाएगा S K knowledge class dot com, ठीक है ना। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा नेक्स्ट पेज खुलेगा, ध्यान से समझना है, ऊपर स्क्रॉल करना है, या आंसर की वाला आपको sorry latest update, latest update में आपको क्लिक करना है रूटीन डाउनलोड करने के लिए। लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करने के बाद ओपन का टैब खुलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ tenth twelfth sent up exam 2025 routine लिखा हुआ मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ सारा जानकारी पढ़ लेना है। याद रखिएगा जो सेंटअप एग्जाम में पास करेगा उसी का एडमिट कार्ड जारी करेगा और उसी को मैं इंटर एग्जाम में बैठने के लिए दिया जाएगा। यहाँ साफ साफ लिखा है सेंटअप परीक्षा में उत्तीर्ण छात्र ही मुख्य परीक्षा में होंगे शामिल। तो यहाँ सारा चीज़ पढ़ लीजिएगा, ठीक ना। यहाँ देखिए हम रूटीन लगा दिए हैं नीचे में, यहाँ देखिए ये इंटर का रूटीन है, बस ऐसे दबा के रखना है। डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड कर लेना है। और इसी का पार्ट टू है नीचे वाला, ठीक ना, दोनों डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद अगर पीडीएफ के रूप में डाउनलोड करना है तो 12th sent up exam routine 2025 download का बटन है, इस पर क्लिक कर लीजिए, पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हो जाएगा, ठीक ना।